नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल the Retail Investor में। यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ दोस्तों mishtann foods लिमिटेड की। और देखिए, एक समय शानदार तेज़ी के बाद स्टॉक पिछले कुछ समय से एक गिरावट की ओर दिखा रहा था और कई निवेशक इस बात को लेकर के परेशान थे कि आखिर स्टॉक में चल क्या रहा है। बट लास्ट Trading सेशन में यानी कि फ्राइडे को आप देखेंगे कि निचले स्तरों से एक काफ़ी शानदार तेज़ी हमको देखने को मिली, कुछ रेजिस्टेंस साफ-साफ आपको देखने को मिलेंगे और आखिर क्यों लगभग 6% की आपको स्टॉक ने तेज़ी दिखाई और कौन सी रेजिस्टेंस और सपोर्ट है जो आपकी नज़र में होनी चाहिए और आखिर एक तेज़ी के बाद एक गिरावट क्यों होने लग गई। ऐसे बहुत सारे सवाल जो निवेशकों के मन में हैं, इस एक वीडियो में जवाब देने की कोशिश करूंगा दोस्तों। देखिए, अगर आप स्टॉक में निवेशित हैं या निवेश की सोच रहे हैं, ये वीडियो आपके बहुत काम आएगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप ऐसा करते हैं चैनल की ग्रोथ होती है, बहुत मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। ठीक है, तो अब सीधा लेके चलता हूँ शेयर प्राइस की तरफ। देखिए, mishtann foods लिमिटेड अप्रॉक्सीमेटली 6% की आप देखिए यहाँ तो तेज़ी हुई है। और जब मैं निचले स्तरों से देखता हूँ ना, ये देखिए यहाँ से, तब आप पाएंगे तो एक समय ये तेज़ी 7.5% से भी ज़्यादा थी। नो डाउट बाजार बंद होते हुए थोड़ी सी ऊपरी स्तर से सवा एक परसेंट की आपको गिरावट देखने को मिली। ठीक है, लेकिन आखिर ऐसा क्या हो गया कि एक तेज़ी देखने को मिली है। देखिए, पिछले 5 दिनों में ना आप देखेंगे तो ऊपरी स्तरों से जो तेरह रुपये पच्चीस पैसा था 5 दिनों में, ऊपरी स्तरों से स्टॉक ऑलमोस्ट 4.5% ज़्यादा पिछले एक महीने में। तो दोस्तों ये गिरावट आप देखेंगे तो ऊपरी स्तरों से ऑलमोस्ट 9.5% की हो गई थी। लेकिन आपको पिछले एक महीने में ना एक चीज़ ट्रेंड देखने को मिलेगा, 1 2 3, ये क्या है? ये है गाइस 14 रुपए। कौन सा रुपए? रुपीस 14। 14 रुपए के आसपास ना दोस्तों एक बहुत बहुत बड़ा रेजिस्टेंस mishtann foods फेस कर रहा है। और देखिए करेगी भी क्यों ना, क्योंकि 14 रुपए के आसपास आपको दिखाता हूं मैं कितनी भयंकर तेजी है। इसका 52 वीक हाई देखेंगे आप तो पंद्रह रुपए दस पैसा है। कितना? पंद्रह रुपए दस पैसे। और पिछले मात्र 6 महीनों में स्टॉक ने निचले स्तरों से आप देखेंगे तो अपने निवेशकों को आप देखिएगा तो लगभग 100% के आसपास का रिटर्न ऑलरेडी दे चुका है। ठीक है, और देखिए मिष्ठान फूड में लगातार ये, ये, ये बैरियर देखिए, ये थोड़ी सी एक दिन जो एक क्लोजिंग पंद्रह रुपये दिखा रहा है फिफ्टी वीक हाई, ये हल्का सा आप कह सकते हैं बाजार इसको छुआ था, उसके बाद वापस से आ गया। उसके बाद आप देखें ना तो लगातार इसी रेंज में ये 14 से लेकर के 15 रुपए, इसके लिए एक बहुत बड़ा मिष्ठान फूड के लिए सरदर्द, एक बड़ा रेजिस्टेंस बना हुआ है। और बात इतनी सी नहीं है कि ये रेजिस्टेंस बना हुआ है दोस्तों, आप देखिएगा यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ 1 सेकेंड, ये जो रैली है ना ये क्यों आई थी आपको याद होगा, एक एफ आई आई है, उन्होंने अपना स्टेक इस पर्टिकुलर स्टॉक में बढ़ाया था, जिसके कारण निचले स्तरों से एक शानदार तेजी लगभग 100% की तेजी देखने को मिली।
लेकिन भाई जब स्टॉक सौ परसेंट आसपास दे चुका है इतने कम समय में, छः महीने से भी कम समय में, तो उसके बाद थोड़ी बहुत गिरावट आनी ही चाहिए और आई भी उसमें। प्लस उस गिरावट में आग में घी का काम किसने किया? तमाम अभी आप देखेंगे जितने एक्सपोर्ट रिलेटेड स्टॉक्स थे ना, उसमें भयंकर बिकवाली चल रही है। रीज़न आपको पता होगा भैया, रशिया और माफ़ कीजिएगा इसराइल और वो हमास ने जो हमास ने जो आप कह सकते हैं टेररिस्ट अटैक किया इसराइल में, उसने बड़ी आप कह सकते हैं प्रॉब्लम पैदा कर दी। और अब जो एक बहुत एम्बिशियस एक आप कह सकते हैं ट्रांस शिपमेंट एक जो प्रोजेक्ट चल रहा था जो भारत से सीधा यूरोप को जोड़ता, वो अब एक बहुत बड़े खतरे में आ चुका है दोस्तों, ठीक है। और बात इतनी ही नहीं है, आपको मैं एक और चीज़ समझा दूं, ये चीज़ है, ये बहुत बड़ा झटका थी तमाम एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कंपनीज के लिए। और मिष्ठान फूड देखिए, उसका भी आने वाले बिजनेस में एक छोटा हिस्सा ही भले ही, लेकिन एक्सपोर्ट को लेकर भी रहता है। प्लस बासमती को लेकर के कुछ इश्यूज चलते ही रहते हैं, इस कारण कुछ अनसर्टेनिटी बनी हुई है। कुछ समय पहले स्टॉक सरकार ने बैन भी कर रखा है, तो ये तमाम चीज़ें एक बड़ा इशू लगातार पैदा कर रही थी, ठीक है। लेकिन अब आप देखिए जो कंपनी का एक सपोर्ट है ना दोस्तों, ये लेवल, ये बारह रुपये देखिए आप, ये ये जो बारह रुपये है, बारह से चौदह, ये एक बड़े, अब मुझे ये लगता है बड़े रेजिस्टेंस का काम करेगी। और देखिए अगर ये टूटेगा ना, ये जो लेवल है अगर टूटेंगे तो स्टॉक के लिए देखिए ये और ये लेवल बहुत स्ट्रॉन्ग है, वरना फिर वापस से बारह से दस एक बड़ा रेजिस्टेंस होगा। लेकिन जो चौदह से बारह का लेवल है ना दोस्तों, वो मुझे लगता है बहुत बहुत ज़्यादा टफ होगा। और जो क्वार्टर टू के नंबर्स होंगे ये बहुत इंपॉर्टेंट होंगे देखने के लिए कि कंपनी नंबर कैसे पेश करती है। इतना ही नहीं भाई साहब, कंपनी का एक्सपोजर आपको पता है, जो होटल्स है, डाइनिंग है, उस पर बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा सप्लाई करती है। और हमारे सामने अब क्या आने वाले दोस्तों, हमारे सामने फेस्टिव सीजन खड़ा हुआ है, जो मिष्ठान फूड जैसी कंपनीज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो आप कह सकते हैं एक पुल बैक रैली है, एक डेड कैट बाउंस है, जब इतनी लगातार गिरावट हो साढ़े नौ परसेंट से ज़्यादा। लेकिन आने वाले जो दिन है वो ये दिखाएंगे कि आखिर जो ये तेज़ी है ये कहाँ जा कर के रुकती है। और देखिए मिष्ठान फूड, मैं आपको बता दूं, मेरी या मेरी फैमिली मेंबर के पोर्टफोलियो में हो सकता है, प्लीज़ कोई भी खरीदारी करें, वित्तीय सलाहकार सलाह ज़रूर लीजिएगा। और ये अचानक तेज़ी है ना दोस्तों, ये वाली, ये इस सपोर्ट में देखिए, ये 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 देखिए, ये वाली सपोर्ट्स इसके आसपास से हमको देखने को मिल रही है। तो ऐसी ना कोई बहुत ज़्यादा निगेटिव न्यूज़ जिसका कारण गिरावट हुई, एक वॉर सिचुएशन थी तो एक झटका लगना स्टॉक्स को वो लगा है, लेकिन ऐसी कोई गिरावट नहीं थी जो इतनी ज़्यादा हो जाए दोस्तों, न्यूज़ निगेटिव नहीं थी। प्लस जो एक बहुत बड़ा ट्रिगर आपके सामने है वो है क्वार्टर टू के नंबर्स दोस्तों, ठीक है। तो एक बहुत छोटी सी analysis मिष्ठान फूड के लिए करनी थी, अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ये इस वीडियो का अंत है, जय हिंद।